यूक्रेन और रूस के बीच छिड़ी इस जंग को देखते हुए करीब 13 दिन बीत चुके हैं। अब बस, अब सब थक चुके हैं। रूस से यूक्रेन को बख्श देने के लिए कह रहे हैं। यूक्रेन और रूस के बीच में कोई तुलना है ही नहीं। आखिर रूस इस बात को समझने को तैयार क्यों नहीं है? दोनों देशों के बीच में जंग न्यायपूर्ण नहीं है। कहां रूस जैसी महाशक्ति के राष्ट्रपति पुतिन और कहां एक छोटे से देश के राष्ट्रपति ज़ेलेंस्की। इन दोनों देशों के बीच में जंग छिड़ी जरूर है, लेकिन अंत सबको पता है। ऐसे में जरूरत है तो शांति से बैठकर इस समस्या का हल निकालने की। आखिर ऐसा क्या किया जाए कि ये युद्ध समाप्त हो जाए? क्योंकि ऐसे तो 3 दौर की बातचीत दोनों देशों के बीच में हो ही चुकी है, लेकिन निष्कर्ष अभी तक कोई नहीं निकल सका है। क्यों? क्योंकि रूस ने यूक्रेन के सामने ऐसी 4 शर्तें रख दी हैं। रूस ने कह दिया है कि अगर ये 4 शर्तें यूक्रेन मान लेता है तो संभव है कि ये युद्ध खत्म हो सकता है। आखिर क्या है ये 4 शर्तें? सैन्य कार्रवाई बंद हो। रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने 24 फरवरी को जब यूक्रेन के खिलाफ जंग का ऐलान किया था तो कहा था कि उनका मकसद यूक्रेन पर कब्जा करना नहीं है, बल्कि उसे डीमिलिटराइज करना है, यानी कि यूक्रेन की सेना को खत्म कर देना है। रूस ने यूक्रेन के खिलाफ सैन्य कार्रवाई बंद करने की ये शर्त रख दी है। संविधान में बदलाव हो। रूस हमेशा से यूक्रेन से किसी और संगठन में शामिल होने की बात पर नाराजगी जताता रहा है। इस युद्ध का कारण भी यही है कि यूक्रेन लगातार NATO में शामिल होने की बात करता रहा है, लेकिन रूस चाहता नहीं कि यूक्रेन NATO का हिस्सा बने। युद्ध से पहले पिछले दिनों जब यूक्रेन के NATO में शामिल होने की बात ने तूल पकड़ा था, तभी तो उत्तेजित हो रूस ने यूक्रेन पर हमला बोल दिया था। रूस चाहता है कि यूक्रेन तटस्थ बने रहने के लिए अपने संविधान में बदलाव करे। संवैधानिक बदलाव ऐसा कि यूक्रेन का NATO और EU जैसे संगठन में शामिल होना नामुमकिन हो जाए। क्रीमिया को मान्यता दे। रूस ने तीसरी शर्त यह रखी है कि यूक्रेन क्रीमिया के रूसी हिस्से को भी मान्यता दे। क्रीमिया कभी रूस का ही हिस्सा हुआ करता था, जिसे साल 1954 में तत्कालीन सोवियत संघ के नेता निकिता क्रुश्चेव ने यूक्रेन को तोहफे में दे दिया था। मार्च 2014 में रूस ने हमला कर क्रीमिया को रूस में मिला लिया था, लेकिन यूक्रेन इसे मान्यता नहीं देता। रूस ने कहा है कि अगर यूक्रेन क्रीमिया को रूसी हिस्से के तौर पर मानेगा तो युद्ध बंद हो जाएगा।
डोनेट्स्क और luhanska को स्वतंत्र देश माने। चौथी शर्त यह है कि डोनेट्स्क और luhanska, जो कि यूक्रेन के ही शहर हैं, उन्हें रूस स्वतंत्र देश घोषित भी कर चुका है। यूक्रेन से चाहता है कि इन दोनों शहरों को यूक्रेन भी स्वतंत्र देश माने। 2014 में पूर्वी यूक्रेन के डोनबास प्रांत के डोनेट्स्क और luhanska के अलगाववादियों ने खुद को अलग स्वतंत्र देश घोषित कर दिया था। यूक्रेन के साथ जंग शुरू होने से कुछ दिन पहले रूस ने डोनेट्स्क और luhanska को अलग स्वतंत्र देश के तौर पर मान्यता दी थी, जिसका यूक्रेन ने विरोध किया था। तो ये 4 शर्तें हैं जिन्हें अगर यूक्रेन मान लेगा तो रूस युद्ध खत्म करने के बारे में सोचेगा जरूर। लेकिन ये जो 4 शर्तें हैं, ये किसी भी देश के लिए मानना इतना भी आसान नहीं है। ये तो रूस के सामने हार मान जाना होगा, रूस के सामने उसके हाथों की कठपुतली बन जाना होगा। क्या कोई भी महाशक्ति इस तरह से अपनी बात को मनवा सकती है? इस पर संयुक्त राष्ट्र क्या कहता है? क्या ये यूक्रेन और यूक्रेन के लोगों के साथ ज्यादती नहीं है कि अपना ही अंग किसी और को देना पड़े? putin ने शर्तें तो 4 रख दी हैं, लेकिन ये इतनी बड़ी हैं कि किसी भी देश के लिए इन शर्तों को मानना आसान नहीं हो सकता। अब देखते हैं कि यूक्रेन क्या चुनता है, जंग को जारी रखना या फिर रूस की इन 4 बड़ी शर्तों को मानकर युद्ध खत्म कर देना। वैसे आपको अगर ज़ेलेंस्की को सलाह देनी पड़े तो क्या देंगे? अपनी राय हमें जरूर बताएं।